तो दोस्तों यहाँ पर हम जब भी एक ऑनलाइन कुछ प्रोडक्ट लेते हैं तो हमारे मन में एक डर ज़रूर रहता है कि हमें apple की जगह यहाँ पर केला, बनाना, संतरा, मौसम्बी, तरबूज न मिल जाए। तो क्या हमारे apple में केला है? तो देवियों सज्जनों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है लेकर एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो। आज इस वीडियो हम बिल्कुल यहाँ पर मुद्दे की जड़ तक जाके बिल्कुल आपके सामने पेश करेंगे कि यहाँ पर जब भी आप कोई ऑनलाइन apple के प्रोडक्ट लेते हैं तो उसकी ऑथेंटिसिटी कैसे करें कि वो रियल है कि Fake है। आपको मे बी क्लोन मिला हो और आप उसे एक साल तक यूज़ कर रहे हो, उसके बाद आपको पता चला कि अरे भाई ये तो बनाना है, ये apple नहीं है।
मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया।
और अगर तुम चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने का, वीडियो को लाइक करने का, अपने दोस्तों के केले में भी बांटने का, मतलब शेयर करने का।
अबे साले।
सो गाइस बिना कोई टाइम वेस्ट चलिए लेट्स बिगिन। Now guys यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले एक सवाल है आप सभी के लिए कि यहाँ पर कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपने कोई ऑनलाइन प्रोडक्ट लिया हो और आपके साथ स्कैम हो गया, तो क्या स्कैम हुआ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। बात करें मेरी तो मैंने बहुत टाइम पहले जो है पेटीएम जब नया नया आया था तब पेटीएम से मैंने एक्चुअली एक ऑर्डर किया था पावर बैंक। तो पावर बैंक की जगह मतलब कि उन्होंने मेरे को माउस पकड़ा दिया। तो I was like दया पता लगाओ क्या गड़बड़ है, इन लोगों ने मुझे माउस क्यों दिया है, क्या मेरे घर में बिल्लियाँ इसलिए उन्होंने माउस दिया है।
A few moments later.
यहाँ पर रिसेंटली मैंने एक iphone 11 जो है ऑनलाइन परचेज किया था फ्रॉम फ्लिपकार्ट। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि तेरे को Fake प्रोडक्ट मिला, तेरे को क्लोन प्रोडक्ट मिला है। तो यहाँ पर उनके कमेंट्स को काफ़ी हमने जो है गंभीरता से लिया और यहाँ पर आपके सामने सारे सुराग हम पेश करेंगे कि कैसे आप यहाँ पर पता लगा सकते हैं कि आपको जो apple का iphone या कुछ भी apple का प्रोडक्ट मिला है वो जेन्युइन है या Fake है। यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट बताऊँगा, बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए क्योंकि आज नहीं तो कल सही आप कभी ना कभी अगर apple फ़ोन लेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो बढ़ते अपने पहले पॉइंट की तरफ। सो यहाँ पर जब भी फ़ोन डिलीवर होता है उसके साथ आपको ये डब्बा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये डब्बे का पहला रोल आता है कि इस डब्बे में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो यहाँ पर आप नोटिस नहीं करते होंगे। आप तुरंत तुरंत जल्दी जल्दी में बिल्कुल एक्साइटमेंट हो रही हो, कतई मतलब घने बावरे हो रहे होते हैं कि iphone आया है तो iphone का जो है हम तुरंत अनबॉक्सिंग करें। बट हमेशा जब भी आपको ऐसे ऑनलाइन महंगा प्रोडक्ट ले रहे हो तो उसकी जो है वीडियो बना के हमेशा उसे खोला कीजिए, क्योंकि कहीं अंदर से कुछ पत्थर निकला या apple की जगह केला निकला तो ये चीज़ें आपके काफ़ी काम आएगी तब में। तो यहाँ पर जो है iphone अगर आप ले रहे हैं तो उसके डब्बे को पूरा देखिए। डब्बे में कुछ चीज़ें रहती हैं, जैसे बैक साइड में आपको ये पूरी चीज़ें दिख रही है, name and address of the manufacturer. तो ये सारी चीज़ें जो है ओरिजिनल बॉक्स में आपको देखने को डेफिनेटली मिलेंगी। अगर यहाँ पर कोई डुप्लीकेट बॉक्स होगा उसमें ये सारी चीज़ें जो है नहीं देखने को मिलेंगी, सिर्फ और सिर्फ वहाँ apple का नाम होगा, बस आपका स्टोरेज होगा, उसके अलावा यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी होगी, जैसे कि यहाँ पर आपका क्या क्या है, बॉक्स कंटेंट, प्राइस कितना है, And country of origin, ये सारी चीज़ें नहीं मिलेगी। उसके साथ ही साथ आपको नीचे में जो है डब्बे में सारे I M E I number, serial number and बाकी सारे नंबर भी देखने को मिलेंगे। Fake में ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी। सो यहाँ पर जो ओरिजिनल iphone का डब्बा आता है उसमें जो है साइड में iphone लिखा होता है एंड यहाँ पर उसके बाजू वाले साइड में apple का लोगो बना है दोनों साइड। तो कई बार क्या होता है यहाँ पर apple की जगह बनाना बना हुआ मिल सकता है, मतलब apple का लोगो नहीं होगा ना iphone लिखा होगा, तो पूरा प्लेन हो सकता है ये डब्बा। तो आपको इस चीज़ को याद रखना है कि ओरिजिनल डब्बा कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। आप सब जानते हैं यहाँ पर आजकल चार्जर वगैरह नहीं मिल रहा है बॉक्स में, तो that's why यहाँ पर जो है बॉक्स छोटा हो चुका है। बहुत सारे बोल रहे थे कि iphone 12 के डब्बे में तुझे iphone 11 दे दिया, तो ऐसा नहीं है, यहाँ पर iphone 11 में भी से भी चार्जर हटा चुका है, तो that's why यहाँ पर डब्बा छोटा आ रहा है उसका भी। तो यहाँ पर आपको डब्बे को भी ध्यान से देखना है। कई बार जो है apple की जो है स्पेलिंग भी गलत होती है, या जो यहाँ पर iphone लिखा है आई कैपिटल होता है, तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी जिससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा। यहाँ पर आपको फ़ोन जो है उसे यूज़ करना है, उसे आप जब पकड़ेंगे अपने हाथ में तो आपको टोटली खुद ही आइडिया मिल जाएगा। बट एक प्रीमियम फील अलग से ही आ जाती है एंड थोड़ा सा हैवी भी होता है यहाँ पर देन द क्लोन प्रोडक्ट. अगर जो क्लोन प्रोडक्ट मिलेगा वो थोड़ा सा लाइट होगा, देन यहाँ पर आपका जो ओरिजिनल है वो थोड़ा सा हैवी रहेगा। तो आपको ये जो है प्रीमियम फील से, चलो आपको नहीं समझ आता है तो अगले पॉइंट की तरफ पे बढ़ते हैं। ना यहाँ पर आगे बढ़े उससे पहले मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो apple की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर तीन जो है अपने रीसेलर को यहाँ पर ऑथराइज किया हुआ इन लोगों ने इंडिया में। तो जिनमें से जो है एक फ्लिपकार्ट, अमेजॉन एंड पेटीएम, इन तीनों से अगर आप apple प्रोडक्ट लेते तो आपका प्रोडक्ट जेन्युइन होगा डेफिनेटली। अलावा यहाँ पर और किसी वेबसाइट से ना लीजिए, यहाँ पर Dhinchak Pooja dot com, Dhinchak online dot com, Dhinchak mobile twenty four dot com, ऐसी किसी वेबसाइट से ना लीजिए तो आपको जो है यहाँ पर खतरा बन जाता है अगर आप वैसी कोई वेबसाइट से लेते हैं। तो नाउ यहाँ पर आपको फ़ोन में क्या करना है, आपको सबसे पहले जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर जनरल वाला एक टैब होगा, उसमें अबाउट में जाना है एंड अबाउट में जाने के बाद यहाँ पर आपको मॉडल नंबर देखना है। तो यहाँ पर मॉडल नंबर में जो है आप क्लिक करेंगे एक बार तो यहाँ पर मॉडल नंबर कुछ A double triple two one ऐसा कुछ लिखा हुआ आएगा और देन एक और बार क्लिक करेंगे तो एक बड़ा सा एम एच डी ए जैसा आप मेरे में देख रहे हैं वैसा कुछ नंबर आएगा। तो यहाँ पर जो है फर्स्ट लेटर को आपको ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर मेरे में आप देख सकते हैं एम है, तो एम का मतलब क्या है कि ये ओरिजिनल न्यू प्रोडक्ट है। अब यहाँ पर आप सोचोगे मैं इसके बारे में क्यों बात कर रहा हूँ। अगर यहाँ पर आपके फ़ोन में एफ होता तो इसका मतलब ये होता कि ये रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट है, मतलब इसे इसमें कुछ डिफेक्ट आया तो उसे वापस कंपनी के पास भेजा, वो रिफर्बिश्ड होकर आया, आपको न्यू मॉडल नहीं मिला है। तो यहाँ पर अगर यहाँ पर एन होता तो ये रिप्लेसमेंट डिवाइस है। एंड अगर यहाँ पर पी लिखा हो तो मतलब कि पर्सनलाइज्ड एनग्रेविंग वाला कोई प्रोडक्ट है, जो मतलब हम apple खरीदते टाइम यहाँ पर कुछ अपने फ़ोन पे लिखवा लेते हैं कि चिंकू मेट्स पिंकू मिंकू लव्स टिंकू। तो ये चीज़ आपको मॉडल नंबर में ध्यान देना है कि आपका मॉडल नंबर एम से स्टार्ट होगा तो मतलब आपका न्यू फ़ोन है। ना यहाँ पर अगली चीज़ के बारे में बात करें तो वो अगेन आपको यहाँ पर सेटिंग्स में जो है सीरियल नंबर देखने को मिलेगा।
उस सीरियल नंबर को आपको सिंपली यहाँ पर कॉपी करना है एंड कॉपी करने के बाद आपको apple की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाना है एंड यहाँ पर ये सीरियल नंबर डाल देना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपके iphone की सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। सो आपको उस डिटेल को मैच करना है एंड सारी चीज़ें अगर सेम है, सेम टू सेम है आपके फ़ोन से, तो यहाँ पर आप मतलब कि बिल्कुल आप थोड़ी चैन की सांस ले सकते हैं। अगेन उसके बाद यहाँ पर आपको चेक करना है कि नीचे आपको लिमिटेड वारंटी का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी वारंटी दिखाएगी कि कब तक है। आप जो Fake प्रोडक्ट लेंगे शायद उसमें आपको वारंटी नहीं दिखाएगा। जब भी आपने फ़ोन लिया उसके एक दो दिन बाद की यहाँ पर वारंटी स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपके सामने एक नंबर होगा जिसे हम I M E I number से जानते हैं। तो आपको ये I M E I number एक बार कॉपी करना है। कॉपी करके आपको किसी भी I M E I number checker वाली वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पर इसे पेस्ट कर देना, आपके फ़ोन की सारी डिटेल आ जाएंगी। क्रॉस चेकिंग करनी है कि सारी चीज़ें वैलिड है कि नहीं। यहाँ पर कुछ भी चीज़ें अगर ऊपर नीचे हैं तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा खतरा हो सकता है। प्लस उसके साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो अलग नंबर्स हैं जैसे I C C I D, M E I D and यहाँ पर E I D, S E I D, ये सारे नंबर भी आपको चेक कर लेने हैं कि यहाँ पर ये सारे वैलिड हैं कि नहीं है, मतलब कि ब्लैंक नहीं होने चाहिए। नाउ यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे एंड यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन रहेगा बैटरी का। बैटरी में जाने के बाद आपको बैटरी हेल्थ देखने को मिल जाएगी। पहले वाले आईओएस वर्जन में ये सब नहीं आता था। नाउ आजकल यहाँ पर जो है आईओएस वर्जन में आपको ये देखने को मिलता है कि यहाँ पर बैटरी हेल्थ की मैक्सिमम कैपेसिटी जो है हमेशा जो है यहाँ पर आपकी हंड्रेड होनी चाहिए। ये एक्चुअली में आपका फ़ोन कितना चार्ज है वो ये नहीं है, ये आपकी बैटरी की हेल्थ कितनी है, मतलब आपकी बैटरी डिग्रेडेड तो नहीं है। अगर कोई फ़ोन पहले से यूज़ किया होगा या रिफर्बिश्ड होगा या किसी ने पहले यूज़ करके आपको भेज दिया है तो इसमें जो है बैटरी की आपकी हेल्थ परसेंटेज थोड़ा कम होगा। सो गाइस अगर ये सारे चेक्स जो हैं आपके फ़ोन में बिल्कुल टिक हो रहे हैं तो डेफिनेटली आपका जो iphone डिलीवर हुआ है आपको वो एक जेन्युइन iphone है। एंड यहाँ पर स्टिल आपको स्टिल और भी डाउट है, थोड़ा आप और जांच पड़ताल करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं बोलूँगा कि आप अपने फ़ोन को पीसी के साथ कनेक्ट कीजिए, लैपटॉप के साथ कनेक्ट कीजिए एंड आईट्यून्स उसे डिटेक्ट करता है तो आपका फ़ोन ओरिजिनल है, नहीं करता है तो दिक्कत वाली बात बन जाती है। उसके बाद यहाँ पर आप अपने स्टोरेज को चेक कीजिए कि सिक्सटी फोर जी बी है तो सिक्सटी फोर दिखाना चाहिए, ये नहीं कि सिक्सटी थ्री दिखा रहा है या सिक्सटी टू दिखा रहा है। प्लस यहाँ पर एक और चीज़ से आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर जो है iphone में सीरी पहले से इंस्टॉल्ड आता है, तो यहाँ पर आप सीरी के थ्रू चेक कर सकते हैं। कैसे करना है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। Hey Siri, who made you?
I was designed by Apple in California.
Hey Siri, will you be my girlfriend?
No, thanks.
छन से जो टूटे कोई सपना, जग सुना सुना लागे।
So guys अगर ये सारे फैक्टर्स आपके फ़ोन में वैलिड हैं तो आपका जो iphone है वो आपने किडनी बेच के लिया तो वो ज़रूर वैलिड है। अगर वो वैलिड नहीं होता तो ये सारे चेक्स में फेल हो जाता। तो आपको अपनी किडनी का बिल्कुल भी पछतावा नहीं होना चाहिए।
आपको खुश होना चाहिए कि आपको यहाँ पर जेन्युइन iphone मिला है। तो उस iphone को आप जो है अपनी जान से ज़्यादा संभाल के रखिए, क्योंकि किडनी दो ही होती है, उसमें से एक दे चुकी है, दूसरी हम दे नहीं सकते हैं। I hope so video आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। एंड यहाँ पर बहुत ही जल्दी हमारे हंड्रेड के होने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ नौ सौ सब्सक्राइबर बचे हैं। सो मेक श्योर करें कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। सो गाइस मिलते हैं ऐसे किसी न्यू इंटरेस्टिंग धांसू वीडियो के साथ। टिल then जय Hind, take care and stay fit. So guys यहाँ पर आज का विचार काफ़ी अच्छा विचार है, ध्यान से सुनिएगा। जिन रिश्तों में जहर घुल चुका होता है, जिन रिश्तों में जहर घुल चुका होता है, उन रिश्तों में अमृत डालने से भी वो मीठे नहीं होते।